हे there guys, कैसे हैं आप लोग? आज के एक न्यू एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आज की इस एपिसोड में कुछ ऐसे चीज़ हैं जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा चीज़ है indian football के लिए। थोड़ा हम लोग indian football का पॉजिटिव भी आज डिस्कस करेंगे। रिसेंट जो डेवलपमेंट है ए I F F और आई ओ ए के बीच में, पी टी उषा कल्याण चौबे के बीच में, ऐसा जो एक पॉलिटिकल बैटल चल रहा है हमारे indian football को भेजने के लिए हमारे ही asian games में, इसके पीछे का थोड़ा स्टोरी आज हम लोग साइड में करते हैं। और आज हम लोग डिस्कस करते हैं कुछ वैलिड पॉइंट्स जो कि सैफ कप के बाद बहुत अच्छे से निखर के आया है हमारे ये football सीन, जो कि आप थंबनेल पे देख ही चुके होंगे। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन उसके पहले मैं सब अपने एक्सटेंडेड फैमिली को शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। Thank you for subscribing to this channel, making a momentum in Indian football, you are really special. और जो भी अभी तक Subscribe नहीं किया उनको बोलूँगा कि प्लीज़ Subscribe कर लीजिएगा इस चैनल को, नीचे एक रेड बटन है उसको दाब के इस फैमिली का मेंबर बन जाइएगा और हम लोग ऐसे ही करके आगे बढ़ते रहेंगे, indian football को आगे लेते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो न्यूज़ है वो है कि indian football team जो कि रिसेंट SAFF Championship जीतने के बाद ऐसे कुछ ब्रांड्स जो कि अभी तक वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है हमारे indian football team के साथ जुड़ने के लिए। ऐसा क्या है, ऐसा कौन सा ब्रांड्स है, अगर ये जैसे ही रिवील होगा उसके बाद हम लोग को पता चल जाएगा क्योंकि indian football team के साथ अपना मर्जर करना चाहते हैं, वहाँ अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। जैसे कि हो सकता है एडिडास हो सकता है, नाइक हो सकता है, या ऐसे ही स्पोर्ट्स ब्रांड हो सकते हैं जो कि हमारे किट को स्पॉन्सर करना चाहे, क्योंकि आगे वो नाइक से आता था लेकिन अभी नाइकी से नहीं आता। अभी six by six Indian based company है जो कि गुड़गांव में बेस्ड है, वहाँ से हम लोग का किट आता है। And I also have the kit with me which is very very good in quality और मटेरियल ना, वो बहुत ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का एक प्रीमियम सूट है। तो ऐसे ही बहुत सारे ब्रांड्स indian football के साथ जुड़ना चाहते हैं due to the recent developments of the SAFF Championship as well as other champ, क्योंकि हम लोग रिसेंटली देखे SAFF Championship जो हुआ वो ऐसा चैम्पियनशिप मुझे तो नहीं लगता सैफ के पूरे इतने सालों में कभी होगा कि इतना कम्पिटिटिव एक ज़्यादा चैम्पियनशिप जो कि हमारे ही साउथ एशियन football federation से था। जैसे कि हम लोग वैफ देख लेते हैं, जैसे काफा देख लेते हैं, जैसे ईस्ट एशियन football federation देख लेते हैं, उन लोग के जो चैम्पियनशिप होता है वो इतने ही कम्पिटिटिव होता है जिस बार हम लोग का SAFF Championship जैसे कम्पिटिटिवनेस था इस बार गुजरा। तो आपको कैसा लगा था SAFF Championship, ज़रूर से लिख के बताइएगा कमेंट में, मुझे भी जानने में बहुत अच्छा लगेगा। और जैसे कि हम लोग जानते हैं, अगर ऐसे ब्रांड्स हमारे इंडियन स्पोर्ट्स इंडस्ट्री से या बाहर के स्पोर्ट्स इंडस्ट्री से हमारे indian football team के साथ जुड़ना चाहे तो इससे हम लोग को रॉयल्टीज़ भी मिलेगा, क्योंकि अगर हम लोग जाते हैं तो हम लोग को रॉयल्टी नहीं मिल सकता, लेकिन अगर हम उनसे अप्रोच्ड होते हैं, तो हम लोग उन लोग से रॉयल्टीज़ भी मांग सकते हैं। ऐसा बहुत ही अच्छा एक हम लोग को ये लगा अफसर कि आप लोग को बोले। सेकंड न्यूज़, जैसे हम लोग जानते हैं कि पीटी उषा और कल्याण चौबे के बीच में जो रिफ्ट है वो अभी भी चल ही रहा है। और हम लोग को ये मैं कल की वीडियो में डिस्कस किया था कि इसका जो शिकार हो रहा है वो indian football हो रहा है, नॉट जस्ट indian football. आज तो मैंने ये भी पोस्ट देखा, आप लोग जैसे अभी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, even swimming and other sports like volleyball, basketball, they are also suffering from this. ये अरे भाई, इंडिया का ये जो वन टू एट वाला रैंक का क्राइटेरिया है, इसके लिए तो पहले हम लोग को पार्टिसिपेट करके हम लोग को अपने से वहाँ योगदान देना पड़ेगा, जीतना पड़ेगा, तभी ना हम लोग कुछ कर सकते हैं। ऐसा तो नहीं होगा कि एक दिन में चल के कर लिए। तो ऐसे बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स हैं जो कि इसका शिकार हो चुका है। This is just I think of actually saving money भाई। ये जो पैसे का जो देने का ये है ना, ये इन लोग को खाली सेव करना है। They want to save money and just want to do it in other businesses. मुझे यही लगता है, आप लोगों को क्या लगता है ज़रूर से कमेंट में बताइएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा आज का डिस्कसेबल टॉपिक है। क्योंकि पीटी उषा और कल्याण चौबे के बीच में जो हो रहा है इसका शिकार indian football नहीं होना चाहिए, इसका शिकार हम जैसे फैंस नहीं होने चाहिए जो कि हम लोग यहाँ बैठ के अपना वॉइस बोल रहे हैं। तो अभी तक इसके ऊपर कोई ये नहीं है। कल ही हम लोग ने एक फ़ोटो देखा जहां कल्याण चौबे जी हमारी स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर से मिले, उनसे बात हुआ indian football को लेकर। क्या बात हुआ अभी तक नहीं पता, लेकिन लेट्स सी वो कुछ कंस्ट्रक्टिव ही बात होना चाहिए, क्योंकि अगर हम लोग asian games में नहीं आते तो उस बात का भी कोई फ़ायदा नहीं है। अरे भाई, अगर बात ही होगा और कुछ काम नहीं होगा तो उसका फ़ायदा क्या है? तो फ़ायदे के लिए हम लोग को ये देखना पड़ेगा कि कितना फ्रूटफुलनेस आया है उस बात पे। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि अगर फ्रूटफुलनेस आया तभी हम लोग asian games में हंगजाओ में जा सकते हैं और हम लोग जाके वहाँ खेलेंगे तो we will get the experience. Do they don't know that? मुझे नहीं पता क्यों ऐसे कर रहे हैं, बट जो भी है हम लोग को प्रोटेस्ट करते जाना पड़ेगा। आप लोग जितने भी ट्विटर पे हैं प्लीज़ ट्विटर में ट्वीट कीजिए, टैग कीजिए गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को, ऐसे मुद्दे को आगे लेके जाइए। Support Indian football guys, support with your heart, do subscribe to the channel. आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं फिर एक वीडियो के साथ जहां हम लोग डिस्कस करेंगे indian football के और भी ज़्यादा बड़े डेवलपमेंट्स के ऊपर। तब तक के लिए please take care of yourself and do help Indian football to grow. See you in the next one.